बहुत हार्ड था फिजिक्स और मैथ्स पास करना व्हाट.
इसीलिए सब्सक्राइब कीजिए अविनाश क्लासेस चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप रहें टेंशन फ्री।
तो सब्सक्राइब करो।
आज का Avinash Classes में टॉपिक है acute pancreatitis. मैंने इससे पहले भी इसमें वीडियो डाला था, वो वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, वो भी pancreatitis का ही वीडियो है। और इस वीडियो में मैंने काफ़ी मेहनत किया है और ये कोशिश किया है कि फिगर के थ्रू आपका कंसेप्ट क्लियर करूं, और वो भी हिंदी इंग्लिश मिक्स में, कि जो भी मेरे हिंदी स्टूडेंट्स हैं उनको प्रॉब्लम ना हो। तो सबसे पहले हम acute pancreatitis का ये चार पॉइंट देख लेंगे कि acute pancreatitis है क्या। तो इसको अब देखिए, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे फिगर के थ्रू। पैंक्रियाज का इन्फ्लामेशन एंजाइम मेडिएटेड ऑटोडाइजेशन से होता है। जब पैंक्रियाज इन्फ्लेटेड हो जाता है किस चीज़ से? एंजाइम मेडिएटेड ऑटोडाइजेशन से। अब आप पूछिएगा कि सर ये क्या है, इसको आगे हम बताएंगे। दूसरा, ये माइल्ड pancreatitis होता है 80% केस में, लेकिन 20% केस में pancreatitis life threatening disease भी हो सकता है। तीसरा, इन्फ्लामेशन माइल्ड ओडेमा से पेरी पैंक्रियाटिक नेक्रोसिस तक पहुंच सकता है। ये इन्फ्लामेशन जिसको हम हिंदी में सूजन बोलते हैं, और इसका मेजर कारण जो है गॉल स्टोन और अल्कोहल है, ये दो मेजर कारण हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं फिगर नंबर वन से। ऑफ कोर्स ये कोई भी pancreatitis के बारे में चर्चा करेगा तो आपको वो बताने की कोशिश करेगा कि pancreatitis में पैंक्रियाज कहाँ है। तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि हमारा शरीर में पैंक्रियाज कहाँ है, ठीक है। तो आइए अब हम देखते हैं कि हमारे शरीर में पैंक्रियाज कहाँ है और उसके बाद किस तरह से ये बीमारी, ये डिजीज़ होता है, ठीक है। मान लीजिए अब हम इस फिगर पर कंसंट्रेट करते हैं, इसको फिगर नंबर वन बोले, फिगर वन। आप लोग जो हम बोल रहे हैं उसको नोट्स भी बनाते चलिएगा। मान लीजिए कोई पेशेंट है और उसको पेन है, पेन कहाँ है? स्टोमक पेन है, वोमिटिंग है, और वो सस्पेक्टेड है कि शायद इसको pancreatitis ही है। तो सबसे पहले पैंक्रियाज क्या है, इस फिगर को देखिए। पैंक्रियाज यह एक ऑर्गन है जो स्टोमक के नीचे रहता है। ये पैंक्रियाज है हमारा, ये जो हम डॉट डॉट लाइनिंग ये वाला किए हैं, गौर से देखिएगा, ये डॉट डॉट लाइनिंग है, ये पैंक्रियाज है हमारा, ठीक है। ये स्टोमक के नीचे रहता है, यहाँ पर लीवर है, गॉल ब्लडर यहाँ है और स्टोमक ये रहा, ये जो पोर्शन है ये स्टोमक है और यहाँ पर ये पैंक्रियाज स्थित है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन का है, ठीक है। तो यह पैंक्रियाज का अब हम थोड़ा क्लोजअप इमेज लेते हैं। पैंक्रियाज का क्लोजअप इमेज यहाँ है, इसको देखिए। अगर हम पैंक्रियाज का क्लोजअप इमेज लेते हैं तो पैंक्रियाज डिओडेनम से कनेक्टेड होता है। देखिए ये डिओडेनम है, हम यहीं से पैंक्रियाज का ये लुक यहाँ लिए, ये डिओडेनम है, स्टोमक का निचला पार्ट, तो ये डिओडेनम से कनेक्टेड होता है। सॉरी, स्टोमक का ये ऊपर ऊपरी पार्ट हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन का ऊपरी पार्ट हुआ। तो ये डिओडेनम जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के ऊपरी पार्ट से कनेक्टेड है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट है। बाइल डक्ट, देखिए यहाँ लीवर से आया हुआ है बाइल डक्ट, यहाँ वो बाइल डक्ट है, ये, ये वाला, ये बाइल डक्ट है। बाइल डक्ट हम इसी का, इसका क्लोजअप व्यू लिए हैं। अब यहाँ, यहाँ देखिए बाइल डक्ट क्या है, गॉल ब्लडर से और लीवर से, ये बाइल डक्ट गॉल ब्लडर से और लीवर से, ये वाला बाइल डक्ट वो कनेक्टेड होता है किस चीज़ से, पैंक्रियाटिक डक्ट से। ये हमारा पैंक्रियाटिक डक्ट है, यहाँ ये कनेक्टेड है बाइल डक्ट, वो आगे जाके वो गॉल ब्लडर और लीवर दोनों से कनेक्टेड है, ठीक है। और वो कहाँ तक जाता है, डिओडेनम तक जाता है। ये डिओडेनम है, ये हमारा यहाँ से डिओडेनम तक जाएगा, ठीक है। ये आप समझ गए। पैंक्रियाज का ही दो मेन फंक्शन है, एक फंक्शन है एक्सोक्राइन, और यह एक्सोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करता है, जहाँ पर ये डाइजेस्टिव एंजाइम सेक्रेट करता है और वो पैंक्रियाज डक्ट के द्वारा इस स्मॉल इंटेस्टाइन में थ्रू डिओडेनम जाता है, ठीक है। ये इंडोक्राइन ऑर्गन की तरह भी काम करता है और यह ब्लड में हार्मोन सेक्रेट करता है इंडोक्राइन ऑर्गन की तरह, जैसे इंसुलिन और ग्लूकाजोन। ये ग्लूकागॉन और इंसुलिन इंडोक्राइन ऑर्गन की तरह काम करेगा तो सेक्रेट करेगा। अब आइए एक्सोक्राइन पर। तो नैनो पैंक्रियाज के पास क्लस्टर ऑफ सेल होते हैं, जिसको अब हम थोड़ा सा इस फिगर पर आ जाते हैं तो आपको समझ में आएगा। ये देखिए, हम यहाँ से इसका क्लोजअप लिए, इसका क्लोजअप व्यू लिए, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कि पैंक्रियाज के पास क्लस्टर ऑफ सेल्स है, ये सारा सेल्स है, ठीक है, और जिसको पैंक्रियाटिक एस्टम कहते हैं, ये पैंक्रियाटिक एक्नम कहाएगा इस सेल को, ठीक है, जिसको क्लस्टर ऑफ सेल है। ये एक्सोक्राइन ग्लैंड की तरह काम करते हैं। यहाँ ये एक्सोक्राइन ग्लैंड की तरफ काम करेगा, जो आपको पहले हम बता चुके हैं, जो पैंक्रियाटिक डक्ट से होकर इन स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। यहाँ से जो एंजाइम रिलीज होगा, मतलब यहाँ से, उसी का ये क्लोजअप व्यू है, यहाँ से जो एंजाइम रिलीज होगा ये पैंक्रियाटिक डक्ट से होते हुए स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, ठीक है, जो यहाँ पैंक्रियाटिक एस्टनम, इसको एक्नम हम बोलेंगे। अब एक्यूट पैंक्रियाटिक सेल में क्या होता है, इस फिगर पे आ जाइए। एक्यूट पैंक्रियाटिक pancreatitis में पार्ट ऑफ पैंक्रियाज में इन्फ्लामेशन हो जाता है। यहाँ पैंक्रिया जो है सेम चीज़ है, देखिए यहाँ इसी को हम यहाँ देखे हैं, ये इन्फ्लेटेड सीन है। यहाँ पर हमारे पैंक्रियाज में इन्फ्लामेशन हो जाएगा और इन्फ्लामेशन के चलते पैंक्रिया डैमेज हो जाता है। एक्नम डैमेज होकर आसपास में डाइजेस्टिव एंजाइम छोड़ेगा। देखिए यहाँ एंजाइम छोड़ रहा है, ये रेड एरो से है वो डाइजेस्टिव एंजाइम हमारा यहाँ देखिए फिगर में, ये डक्ट से होके स्मॉल इंटेस्टाइन में नहीं जाएगा, वो कहाँ जाएगा, वो आसपास के सेल में ही वो एंजाइम रह जाएगा ड्यू टू इन्फ्लामेशन, और वो पैंक्रियाज को डैमेज करेगा। एक्नम डैमेज होकर आसपास में डाइजेस्टिव एंजाइम छोड़ देता है, जिससे पास का स्ट्रक्चर भी फर्दर डैमेज हो जाता है। देखिए डैमेज स्ट्रक्चर है। ये कैसे होता है, अगर पैंक्रियाज के में इन्फ्लेमेशन हो जाए तो। पैंक्रियाज तीन इंपॉर्टेंट एंजाइम को सिक्रेट करता है। देखिए यहाँ क्या है, एक प्रोटियोज, एमाइलेज, लाइपेज। चूँकि एंजाइम डक्ट में रिलीज ना होकर, मतलब ये डक्ट से होके एंजाइम स्मॉल इंटेस्टाइन में रिलीज ना होकर ये आसपास के एरिया में ये एंजाइम रिलीज होता है, तो आसपास के टिश्यू में वो टिश्यू और सेल को इसको डैमेज कर देता है।
जिससे प्रोटीन मीडिएटेड डैमेज कहते हैं। चूँकि एंजाइम के थ्रू ये डैमेज हो रहा है और वो प्रोटियोज क्या है, प्रोटीन का एंजाइम है, तो इसे प्रोटीन मीडिएटेड डैमेज कहेंगे। एमाइलेज लेवल भी सेक्रेट यहाँ होगा तो ब्लड में इंक्रीज हो जाएगा, जिसको ये एमाइलेज है, ये एमाइलेज लेवल भी ब्लड में इंक्रीज हो जाएगा। देखिए ब्लड में ये एमाइलेज लेवल बढ़ जाएगा, जिसको कि हम एमाइलेज लेवल टेस्ट करके pancreatitis का पता भी करते हैं। और लाइपेज जो रिलीज होता है वो सीरियस कॉम्प्लिकेशन पैदा करता है पैंक्रियाज के फैटी नेक्रोसिस में। ये लाइपेज भी सीरियस कॉम्प्लिकेशन पैदा करेगा पैंक्रियाज के फैटी नेक्रोसिस में, ये फैट का डिपोजिशन हो जाएगा। देखिए यहाँ फैट का डिपोजिशन है। तो ये हम एक तरह से कह सकते हैं कि ये टोटल हमारा जो pancreatitis है वो एंजाइम बेस्ड है, एंजाइम मेडिएटेड प्रॉब्लम है। इसमें एंजाइम के चलते फर्दर सेल डैमेज हो जाता है। एंजाइम हमारा, एक बार पैंक्रियाज को देखिए, नट सेल में हम कह सकते हैं कि देखिए यहाँ पैंक्रियाज से एंजाइम को जाना चाहिए ऐसे, या इस फिगर में देखिए यहाँ आपको क्लियर दिखेगा, यहाँ लीवर है और यहाँ स्टोमक है, स्टोमक में के नीचे पैंक्रियाज है, यहाँ से पैंक्रियाज रिलेटेड है स्मॉल इंटेस्टाइन डिओडेनम से, तो यहाँ से डक्ट से हमको ये रिलीज होके डिओडेनम होते हुए स्मॉल इंटेस्टाइन में जो डाइजेस्टिव एंजाइम को जाना चाहिए वो डाइजेस्टिव एंजाइम वहाँ न जाके क्या होता है, वो आस पास के सेल में यहाँ से एंजाइम रिलीज हुआ और आसपास के सेल को डैमेज करेगा, और वो डैमेज करने के चलते क्या होगा, हमारे शरीर में डाइजेशन का प्रॉब्लम होगा। चूँकि डाइजेस्टिव एंजाइम तो जा नहीं रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन में, और उसके थ्रू क्या होगा, ये जो तीन तरह का एंजाइम है तो प्रोटियोज खासकर प्रोटीन मेडिएटेड डैमेज क्रिएट करेगा, सेल टिश्यू को यहाँ का डैमेज कर देगा, और जो एमाइलेज है एमाइलेज का लेवल हमारे ब्लड में बढ़ जाएगा, लाइपेज है फैट डिपोजिशन बढ़ जाएगा, ये सब सीरियस कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करेगा। इसको हम एक्टिनॉमी इसका देते हैं एक आपको जिसको नेकोनॉमी के थ्रू दिया जाता है, एटियोलॉजी याद रखने के लिए get smashed, G E T get S M A S H E D, get smashed, ये वर्ड हम याद रखेंगे, get smashed. G for gallstone, ये गॉल स्टोन क्या है, देखिए यहाँ, यहाँ से गॉल स्टोन से जो स्टोन है वो आके यहाँ पर फंस जाते हैं। यहाँ से गॉल स्टोन से एक स्टोन आया और यहाँ फंस गया। कैसी को ब्लॉक करेगा? पैंक्रियाटिक डक्ट को ब्लॉक कर देगा ये। इससे क्या होगा? बैकफ्लो होने लगा, बाइल, बाइल बैकफ्लो चला जाएगा और पैंक्रियाटिक जूस पैंक्रियाज के भीतर ही चला जाएगा। और जब पैंक्रियाज के भीतर में पैंक्रियाटिक जूस जाएगा तो क्या करेगा वो, इस पैंक्रियाज के इर्द गिर्द जो सेल है, जैसे यहाँ डैमेज किया है, उस तरह से उसको ये डैमेज करेगा। तो ये ध्यान, ध्यान रखिएगा, गॉल स्टोन ये ब्लॉक करने के चलते गॉल स्टोन एक मेजर कॉज है। <clears throat> दूसरा कॉज है E for ethanol, T for trauma, get smashed, S for anabolic steroid, M for mumps virus, A for auto immune disease, S for scorpion venom, H for hypercalcaemia, hypercalcaemia और हाइपरलिपिडीमिया। एच फॉर हो गया। E for E R C P. E R C P क्या है? ये ई आर सी पी एक investigator, investigation and treatment method है इसका, इसको ई आर सी पी बोलते हैं। Pancreatitis के इन्वेस्टिगेशन और ट्रीटमेंट के लिए जो मेथड यूज़ किया जाता है उसको ई आर सी पी बोलते हैं। डी फॉर ड्रग्स, तो ये ड्रग्स जो है एक्यूट, कुछ ड्रग्स ऐसे हैं जो acute pancreatitis को ट्रिगर्ड करते हैं, मतलब कि उसको एक्साइटेड करते हैं। अब ई आर सी पी के बारे में भी जान लीजिए। ई आर सी पी जो है हमारा वो कुछ नहीं है, ई आर सी पी हमारे माउथ से, यहाँ फिगर देखिए, माउथ से यहाँ डाला जाता है एक पाइप और वो यहाँ आके हमारे स्टोमक के पास इसमें जो गॉल ब्लडर का स्टोन है जो यहाँ फंसा हुआ है उसको निकालता है। माउथ से ही निकाल के उसको डाल के और यहाँ स्टंट लगाया जाता है। गॉल ब्लडर को भी हटा दिया जाता है और स्टंट लगाया जाता है। तो ये गॉल ब्लडर मेन आपको देख लीजिए, यहाँ पर हमने आपको बताया गेट स्मैश्ड, याद रखिएगा। ये सारे कॉज हैं Pancreatitis होने के लिए, एक्सेप्ट ई, ई आर सी पी जो है वो इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रीटमेंट मेथड है। तो मुझे अब ऐसा लग रहा है कि शायद आपको ये सब चीज़ समझ में आया होगा। अभी हमने आपको एक्सो, ये दो तरह से काम करता है, ध्यान, दिमाग में रखिएगा, एक्सोक्राइन, इंडोक्राइन। एक्सोक्राइन में क्या है और इंडोक्राइन में क्या है हम बताएं। इंडोक्राइन में वो ग्लूकागॉन और इंसुलिन को रिलीज करेगा पैंक्रियाज, और एक्सोक्राइन में वो बाइल डक्ट से यहाँ से होते हुए इंजाइम रिलीज करेगा। कौन इंजाइम? वही तीन इंजाइम, प्रोटियोज मतलब डाइजेस्टिव इंजाइम। तो ओवरऑल आपको सब समझ में आया है, उम्मीद करते हैं। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं। मैंने भरपूर प्रयास किया है कि आपको सब कुछ अच्छी तरह समझ में आ जाए और इसके बारे में आप अच्छी तरह जान जाएं। मैंने यहाँ कुछ नहीं किया है, एक फिगर बनाया है, पैंक्रियाज का एक क्लोज फिगर बनाया है दूसरा फिगर में, और यहाँ अभी ये टिश्यू जो है एंजाइम सेक्रेट करते हुए दिखा रहा है। ये अभी डैमेज टिश्यू नहीं है, ये फ्रेश टिश्यू है जिसको हम एक्नम बोलते हैं, पैंक्रियाटिक एक्नम। यहाँ से अगर हम इसका एक क्लोज कट लेते हैं तो अब हम इसको डैमेज टिश्यू यहाँ दिखाए हैं। एंजाइम सेक्रेट हुआ और वो डक्ट के थ्रू स्टोमक में न जाके वो आसपास के ही एरिया में रह गया और वहाँ उसको डैमेज किया। उसके थ्रू जो प्रोसीड्योर है वो हमको बताया है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। दो वीडियो हमने दूसरा वीडियो डाल दिया। इसका टॉपिक हम रखेंगे acute pancreatitis. थोड़ा सा एक और इसके बारे में डालेंगे video, because this question is very important for your exam. So my dear students, read carefully, try to clear your concept and thank you very much for this Avinash class.